pregnancy me nabhi क्यों बाहर आती है, क्यों अंदर रहती है, इसका क्या रीज़न होता है। इसके अलावा pregnancy me nabhi के आसपास खुजली होना, प्रेगनेंसी के pregnancy me nabhi के ऊपर या फिर नाभि के अंदर वाइट कलर की या फिर ब्लैक कलर की पपड़ी जम जाती है, इसका क्या संकेत होता है, ये क्या जो है कब ये ठीक रहता है और कब तुरंत के तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, क्या इसको देख के लड़का और लड़की भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। ये सवाल काफ़ी आ रहे थे तो इस पे वीडियो मैं बना रही हूँ, तो पूरा वीडियो को देखिएगा, आपके सवालों का जवाब ज़रूर मिल जाएगा इस वीडियो के अंतर्गत। सबसे पहले बात करते हैं कि नाभि का अंदर रहना, नाभि का बाहर रहना, बाहर आना ये क्यों होता है, ये क्या रीज़न होता है। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको जब समझना है कि जब आप प्रेग्नेंट होते हो तो आपकी प्रेगनेंसी एक यूट्रस में होती है, बच्चेदानी में होती है, और जब आपका छोटा सा शिशु रहता है तो बच्चेदानी भी छोटी रहती है, बच्चेदानी छोटी सी रहती है। जैसे आपकी बॉडी है, जितनी बॉडी लंबी है तो थोड़ा सा बच्चेदानी बड़ा रहेगा, छोटी है तो मतलब थोड़ा सा बच्चेदानी का शेप आपके बॉडी के हिसाब से रहता है, छोटा ही रहता है। तो जब इसमें शिशु आता है तो जैसे जैसे शिशु की ग्रोथ होती है वैसे वैसे आपके बच्चेदानी की भी ग्रोथ होगी, क्योंकि ये कॉमन सा बात होता है कि आप खुद ही सोचिए कि जब नाइन मंथ वहाँ पे शिशु रहेगा तो उसकी ग्रोथ होती है, वो बड़ा होता है, वैसे वैसे उसको उसमें जो शिशु है उसको रहने वाली जगह भी तो बड़ी होनी चाहिए। तो वैसे वैसे यूट्रस भी अपना साइज़ बढ़ाता है, आपकी बच्चेदानी। तो जब बच्चेदानी साइज़ बढ़ाती है तो इसमें होता क्या है, इसमें आपका जो पेट होता है उसमें खिंचाव महसूस होने लगता है, आपकी पेट की स्किन भी खींचने लगती है, वहाँ की मसल्स भी खींचने लगती है। तो यहाँ पे जब खिंचाव इसमें होता है तो क्या होता है कि आपके बाहर की एरिया पे खुजली होने लगती है। तो जब खुजला देती हो तो इसी को बोला जाता है स्ट्रेच मार्क। तो कितनी महिलाएं नाखून से जो है खुजलाने लगती हैं, जो कि आपको नाखून से बिल्कुल नहीं खुजलाने चाहिए। आगे मैं बताऊंगी कि क्या करना चाहिए इसके लिए कि स्ट्रेच मार्क आपको ना आए। तो फ्रेंड्स आपका जब मसल्स जो है स्ट्रेच करता है तो खुजली होती है। दूसरा जो है, जो आपकी नाभि है जो अंदर है, तो बेबी जब बड़ा होगा तो और पेट भी आपका बड़ा होगा तो नाभि ऑटोमेटिक बाहर आने लगती है, जिसकी अंदर की तरफ है वो हल्की सी बाहर की तरफ आ जाती है। और जिन महिलाओं का नाभि ऑलरेडी बाहर की तरफ है उनका जब थोड़ा सा और बाहर आएगा तो उनका ज़्यादा महसूस होने लगता है कि नाभि बाहर आ गई है। और जिनका थोड़ा अंदर की तरफ धंसा हुआ है उनको अगर थोड़ा भी बाहर आता है तो उनको ज़्यादा महसूस नहीं होता है कि नाभि जो है बाहर आई है, बहुत हल्का फुल्का माइल्ड सा महसूस होता है कि हाँ नाभि बाहर आई है। इसके बाद एक ये रीज़न होता है। दूसरा रीज़न होता है फ्रेंड्स कि जब आपके शिशु की फुल ग्रोथ हो जाती है, ये आपका नाभि जो है बाहर आना, ये आपको सेकेंड ट्राइमेस्टर से हल्की फुल्की समझ में आने लगती है। और जब नाइन मंथ में जाती हो तो वहाँ पे शिशु की फुल्ली ग्रोथ हो जाती है तो आपका नाभि भी थोड़ा बहुत बाहर निकल जाता है। दूसरा रीज़न होता है फ्रेंड्स कि अगर आपकी हाइट छोटी है, कितनी महिलाओं की हाइट पे भी निर्भर करता है। अगर आपकी हाइट छोटी है तो आपकी नाभि थोड़ी सी बाहर की तरफ रहेगी। अगर हाइट लंबी है और नाभि बाहर निकली भी नहीं है, बाहर के साइड भी नहीं है, तो भी वो बाहर बाहर की साइड अगर निकलेगी भी तो बहुत हल्की सी निकलेगी, क्योंकि उस निकलेगी तो उतना ही, लेकिन आपको समझ, सामने वाले को समझ में नहीं आएगा, आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि उनकी हाइट लंबी है, उनकी बॉडी चौड़ी है। अगर आपकी हाइट छोटी है, आपकी बॉडी जो है पतली दुबली है, तो इस पर भी थोड़ा सा डिपेंड होता है। इसके अलावा फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि ये जो नाभि होता है, ये नाभि के आसपास खुजली जब होता है क्यों होता है, तो वही जो मैंने पहले बताया कि नाभि के आसपास खुजली होता है तो स्ट्रेच मार्क जब आपकी मसल्स जो है स्ट्रेच करती है तो खुजली हो जाता है, स्ट्रेच मार्क आ जाता है। इसके लिए आपको जब आप नहाने जाते हो, बाथरूम में जाते हो, तो कोकोनट ऑयल, बादाम का तेल आपको वहाँ पे जब हल्की सी आपकी बॉडी गीली रहती है वहाँ पे आपको अच्छे से लगा लेना है। आप ये भी कर सकते हो कि उसमें एक दो कपूर का भी जो है, कपूर जो ढेले वाली कपूर आती है ना, उसको भी डाल के आप लगा सकते हो, ये आपको नुकसान नहीं करेगी। बट यहाँ पे जब आपको ना नाभि में भी दो चार बूंद आपको नारियल का तेल या फिर मस्टर्ड ऑयल डाल लेना चाहिए, तो वहाँ पे क्या करना है कि आपको कपूर वाला तेल नाभि में नहीं डालने हैं। आपको क्या करना है, जब नाभि में दो चार बूंद, जब ये काम आपको सोते समय करना है, जब सोने के लिए आप जा रहे हो, बेड पे लेटने के लिए जा रहे हो, तो वहाँ पे एक दो बूंद अपने नाभि में एक दो ड्रॉप जब तेल डालोगे तो वो जो तेल होगा वो बिल्कुल बिना कपूर का होगा, उसमें कपूर वगैरह कुछ नहीं मिला होगा, बिल्कुल सादा तेल होगा। तो ये आप कोकोनट ऑयल डाल सकते हो या फिर मस्टर्ड का ऑयल डाल सकते हो, कोई भी आप डाल सकते हो। इसके अलावा फ्रेंड्स आप दिन भर में तीन से चार बार अपने जो नाभि की एरिया है आसपास है वहाँ पे खुजलाइए नहीं। तीन से चार बार हल्की सी अच्छी वाली अच्छी कंपनी के मॉइस्चराइज़र यूज करिए, उसको अच्छी से मसाज करिए ताकि वहाँ पे नमी रहेगी तो आपको खुजली नहीं होगी। और जो फ्रेंड्स कालापन होता है, कालापन भी नहीं होगा। और जो स्ट्रेच मार्क आता है तो स्ट्रेच मार्क भी आपको अगर आ गया है तो धीरे धीरे वो भी ख़त्म हो जाएगा या फिर बहुत कम उभरेगा, उभरेगा हल्की फुल्की उभरेगा, क्योंकि जब आप खुद ही समझिए कि जब उसमें शिशु बड़ा होगा तो आपका पेट भी बड़ा होगा, तो पेट कहाँ से बड़ा होगा, जब चमड़ी वहाँ की बड़ी, जब चमड़ी बढ़ती है, मसल्स बढ़ती है, तभी पेट बढ़ता है, तो आपका हल्का फुल्का आएगा तो वो भी धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं कि जो अगर आपके नाभि के आसपास पपड़ी सी जम जाती है, वाइट कलर की हो जाती है, तो ये फफूंदी या फिर इन्फेक्शन हो सकता है, ब्लैक हो जाती है, तो इसको थोड़ा सा सा, इसकी सफाई थोड़ा सा केयर आपको अच्छे से करनी है। केयर वगैरह करके देखिए कि हाँ उसमें क्या है, अगर नहीं ठीक हो रहा है तो आपको तुरंत के तुरंत डॉक्टर से कंसल्टेशन करना चाहिए। उसमें उंगली डाल के खुजली वगैरह नहीं करना चाहिए और उसमें से ब्लड निकल रहा है तब तो तुरंत डॉक्टर से कंसल्टेशन करें, क्योंकि ये नाभि आपके शिशु से जुड़ा होता है, जुड़ा होता है।
इसमें छः।
कभी-कभी आप जो प्लेसेंटा होता है वो नाभि से ही जुड़ा होता है और वहीं से आपके शिशु को हर चीज़, न्यूट्रिशन, ऑक्सीजन, विटामिन हर चीज़ मिलती है। तो इस बात का आपको ख्याल रखना है। इसके अलावा अब जानते हैं कि क्या नाभि से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि लड़का है या लड़की। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि अगर आप ये चीज़ सोच रहे हो कि नाभि से मेरा नाभि बाहर है तो लड़का होगा, नाभि अंदर है तो लड़की होगी, तो फ्रेंड्स मेरे हिसाब से ये बिल्कुल गलत बातें होती हैं। नाभि से कोई भी अंदाज़ा ये नहीं लगा सकता है कि लड़का होगा या लड़की। ये केवल पुरुष के एक्स और वाई क्रोमोजोम पे निर्भर करता है। और अगर आप अंदाज़ा लगाना चाहते हो, पता लगाना चाहते हो, तो केवल आपको अल्ट्रासाउंड करा के ही पता लगेगा, जो कि हमारे इंडिया में बैन है। इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आपको एक और बता दूं कि अगर कितनी महिलाओं पे ये तुक्का साबित हो जाता है कि उनकी नाभि बाहर थी तो उनको लड़का हुआ, तो आपकी भी नाभि बाहर है तो आप सोच रही हैं लड़का हो, तो भगवान करे आपकी भी तुक्का सच हो, लेकिन इसको आप अपने केवल अपने दिमाग के शांति के लिए, अपनी इंजॉयमेंट के लिए रख सकते हो। इस पे आपको भरोसा ज़्यादा हंड्रेड परसेंट नहीं करना है और इस पे भरोसा करके अपने आप को नुकसान नहीं पहुंचाना है, क्योंकि बहुत सी महिलाएं जो हैं इस पे भरोसा करके उनकी एक दो लड़कियां रहती हैं और फिर से जब होने वाला होता है तो नाभि अंदर की तरफ रहता है, तो समझते हैं कि लड़कियां हैं तो अपना गलत कदम उठा लेती हैं। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है, ऐसा काम आपको ना, आप ना करें। लड़का और लड़की ये आपके हाथ में नहीं होता है, एक महिला के हाथ में नहीं होता है कि लड़का होगा या लड़की होगा, ये ऊपर वाले के हाथ में होता है। और दूसरा आपके पुरुष के एक्स और वाई क्रोमोजोम पे निर्भर हो करता है। और मैं आपको बता दूं कि जो वाई क्रोमोजोम होता है काफ़ी तेज हो, होता है और ओवोल्यूशन के टाइम अगर आपने अपने अंडा जब निकल रहा है आपका, उस समय अगर आपने रिलेशन मेंटेन कर लिया तो उस समय आपका वाई क्रोमोजोम होता है वो अंडे को फर्टिलाइज कर लेगा और आपको लड़का हो जाएगा। तो इस बात को भी आपको समझना चाहिए। और अगर आपने ओवोल्यूशन के टाइम पे रिलेशन नहीं रखा, उसके एक दो दिन पहले रखा है, तो पुरुष का जो सेल्स होता है वो वाई एक्स क्रोमोजोम वहाँ पे मौजूद रहेगा, उसको अंडे को फर्टिलाइज करेगा, क्योंकि एक्स क्रोमोजोम धीरे होता है, वाई क्रोमोजोम काफ़ी तेज होता है। इस बात को समझिए और कुछ नहीं होता है। I hope कि ये वीडियो आपके लिए थोड़ा भी हेल्पफुल लगा होगा, तो चैनल को जरूर सपोर्ट, सपोर्ट करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। कोई भी क्वेरी कमेंट बॉक्स में जरूर।